दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel पर से आपसे मुखातिब होता हूं। आज 9 मई सन 2023। दोस्तों आज के एपिसोड में हम चर्चा करेंगे बहुचर्चित कमोडिटी कपास के बारे में। कपास में जो आपने प्यार और हमें आशीर्वाद दिया है, मैं पूरी टीम की तरफ से आपका शुक्र शुक्रगुजार हूँ। दोस्तों कपास के ऊपर जब भी हमने अपडेट दिया है वो अक्सर सही साबित हुआ है, चाहे तेजी के हो मंदी के। अब कपास निर्णायक मोड़ पर पहुंच गई है और खबर निकल के आ रही है कि कपास के अंदर अब आवक धीरे धीरे बढ़ सकती है। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों कपास में उत्तर भारत में कपास उत्पादक राज्यों में मौसम अब साफ हो गया है और कपास की दिन डेली आवक लगातार बढ़ने के समाचार मिल रहे हैं। जहां तक आज 9 मई सन 2023 को लोअर राजस्थान में को देखें तो अराइवल अभी 900 वेल्स की बताई जा रही है और लोअर राजस्थान के अंदर कॉटन कॉटन मार्केट थोड़ा सा गिरा हुआ है। खैरतल, अलवर और बहरोड जोन के अंदर साठ हज़ार से साठ हज़ार पाँच सौ के भाव हैं। मेवाड़ जोन के अंदर छः साठ हज़ार पाँच सौ से इकसठ हज़ार पाँच सौ के भाव है और मारवाड़ साठ हज़ार दो सौ से इकसठ हज़ार दो सौ के भाव हैं। ब्यावर जोन के अंदर जो भाव हैं वो साठ हज़ार दो सौ से इकसठ हज़ार दो सौ के भाव हैं। गुजरात के अंदर अराइवल अभी अड़तीस हज़ार बेल्स की बताई जा रही है और वहाँ पर कपास के भाव चौदह सौ से सोलह सौ तीस रुपये प्रति बीस के जी है और कॉटन सीड के भाव पचपन से पाँच पाँच सौ पचास से छः सौ तीस है। कैंडी के रेट जो गुजरात में खबर आ रही है वो साठ हज़ार तीन सौ से इकसठ हज़ार आठ सौ के भाव हैं और वी सेवन नाइन सेवन के भाव सैंतालीस हज़ार पाँच सौ से उनचास हज़ार पाँच सौ हैं और V seven nine seven seed के भाव छियालीस सौ पचहत्तर से अड़तालीस सौ के भाव हैं। घरेलू बाजार में कल सोमवार को कॉटन के भावों में मामूली गिरावट का रुख देखा गया। एमसीएक्स पे जून जून तेईस का वायदा अनुबंध कॉटन की कीमत में दो सौ अस्सी रुपये कमजोर होकर बासठ बासठ हज़ार सात सौ पचास रुपये के पर रह गया। कपास के भाव पंजाब और हरियाणा लाइन की मंडियों में सात हज़ार एक सौ से अठहत्तर सौ रुपये प्रति क्विंटल बताए गए, जबकि ऊपरी राजस्थान लाइन के भाव बहत्तर से सात हज़ार नौ सौ रुपये प्रति क्विंटल है। बिनोला और के भाव पंजाब हरियाणा लाइन में बत्तीस सौ से पैंतीस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल और ऊपरी राजस्थान लाइन में तैंतीस सौ से छत्तीस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल बताया जा रहा है। हरियाणा में रुई के भाव हाजिर डिलीवरी इकसठ सौ पचास से बासठ छः हज़ार दो सौ पचास रुपये प्रति मन, यानी कैंडी को देखें तो अट्ठावन हज़ार पाँच सौ से उनसठ हज़ार पाँच सौ के बीच में बताए जा रहे हैं। और राजस्थान के अंदर साठ हज़ार नौ सौ से एक इकसठ हज़ार नौ सौ रुपये के प्रति कैंडी के भाव हैं। राजस्थान की पिलानी में रुई के भाव हाजिर डिलीवरी में छः हज़ार चार सौ से छः हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति मन बताए जा रहे हैं। और कपास के व्यापारी एवं किसानों के लिए एक अच्छी बात यह नज़र आ रही है कि चीन में पिछले पंद्रह दिनों में तेज कपास के भाव में तेज़ी निकली बनी है और चीन की डिमांड भारत से भी निकल चीन ने कॉटन यान की खरीदी भारत से भी करने की उम्मीद बताई जा रही है। दोस्तों, जहां तक ऑस्ट्रेलिया के साथ तीन लाख गांठ का व्यापार होने से भारत का रुई का आयात बढ़कर सत्रह लाख बेल्स का होगा और न्यूयॉर्क रुई वायदे में आए उछाल का असर भारत में रुई बाजार में उतना नहीं पड़ा जितना न्यूयॉर्क वायदे में हुआ है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के तहत तीन लाख बेल्स की ड्यूटी फ्री आयात की छूट निश्चित हुई थी। उसमें से लगभग ढाई से तीन लाख गांठ ड्यूटी फ्री रुई का व्यापार हो चुका है। इसका शिपमेंट मई, जून, जुलाई में होने की संभावना है और ये व्यापार भारत का रुई का आयात सत्रह लाख गांठ होने का अनुमान है, जबकि रुई का बेसिक लगातार ऊंचा होने से रुई का निर्यात सोलह लाख बेल से अब बढ़ने की संभावना कम है, यद्यपि लक्ष्य इसका तीस तीस लाख बेल रखा गया है। चीन के रुई बाजार में पंद्रह दिनों से रुई का, का रुख मजबूत है और यदि चीन की रुई की डिमांड या कॉटन यान की डिमांड भारत में आए तो तेजी बन सकती है, अन्यथा रुई के ऊपर एक सवालिया रुई की तेजी के ऊपर एक सवालिया निशान बन सकता है। गौरतलब है कि बिनोला बिनोला खली और बिनोला तेल का भाव पूरे पिछले सप्ताह घटने के बाद धीरे धीरे सुधर रहा है। फिलहाल बिनोला और बिनोला खल साथ साथ बिनोला तेल के भाव अपने न्यूनतम स्तरों के काफ़ी नज़दीक हैं। दोस्तों, महत्वपूर्ण ये भी रहेगा कि गत सप्ताह न्यूयॉर्क रूप में न्यूयॉर्क रुई वायदा काफ़ी बढ़ गया था और ओपन इंटरेस्ट भी काफ़ी बढ़ा था। न्यूयॉर्क रुई का बेसिस घटा था और अमेरिकन रुई की साप्ताहिक सेल लगातार बढ़ रही है, जिसके कारण मल्टीनेशनल कंपनियों के लिए रुई की खरीदी करने के लिए एक इंटरेस्ट बन सकता है। जहां तक चाइनीज रुई वायदा पिछले कुछ सप्ताह में तेजी के भाव बढ़ रहे हैं और ओपन इंटरेस्ट भी वहां पे अच्छा बढ़ा है। चीन में चीन में नई रुई की फसल के लिए वेदर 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 जो है मौसम वो अनुकूल नहीं बताया जा रहा है और चीन में टेक्सटाइल प्रोडक्ट की डोमेस्टिक डिमांड लगातार बढ़ रही है। चीन में फिलहाल की स्थिति में आगामी दिनों में रुई के भावों में कोई कमजोरी के संकेत नहीं है और इसका असर भारतीय बाजार पर भी पड़ सकता है। दोस्तों, चाइनीज वायदा को देखें तो गत सप्ताह 445 युआन अर्थात अर्थात दो दशमलव नौ थ्री थ्री नौ तीन प्रतिशत यानी लगभग तीन प्रतिशत बढ़ा था। चाइनीज रुई वायदे में ओपन इंटरेस्ट तिहत्तर हजार पाँच सौ साठ लॉट का था, जो आगे बढ़कर तेजी के संकेत दे रहा है। एमसीएक्स अप्रैल वायदा का में स्थायी है, वो इकसठ हज़ार इकसठ इकसठ हज़ार पे बंद रहा और जून वायदा चार सौ चालीस रुपये बढ़ा था, भाव तिरसठ हज़ार दो सौ साठ पर बंद था। ओपन इंटरेस्ट उनतीस लॉट घटकर तीन सौ सोलह लॉट अर्थात तीन हज़ार इकतीस हज़ार छः सौ गांठ का रहा। दोस्तों, अब एक बड़ा सवाल यह है कि आगे क्या हो सकता है।
कॉटन के ऊपर अलग अलग रुख बताया जा रहा है, क्योंकि दो ग्रुप हैं, एक ग्रुप तेजी चाहता है और एक मंदी चाहता है। ये स्वाभाविक भी है क्योंकि जिसको माल खरीदना है वो बाजार घटा घटता हुआ देखना चाहता है और जिसको माल बेचना है उसको बाजार बढ़ता हुआ देखना है। दोस्तों, ये तो निश्चित है कि अब दैनिक लगभग एक लाख गांठ यानी कि की अराइवल होगी और किसानों के पास ये अब अगला एक महीना एक अंतिम मौका होगा जिसमें वो माल बेच सकें। और ये भी खबर निकल के आ रही है कि काफ़ी समय के बाद देश की कपास की पैदावार करने वाले लगभग सभी क्षेत्रों में मौसम बिल्कुल क्लियर होने से सोमवार को रुई की आवक एक दशमलव दो शून्य से एक दशमलव दो दो लाख गांठ की दिखाई दी थी। गत सप्ताह यदि देखें तो अधिकांश क्षेत्रों में बरसात का सीजन होने के से कपास की आवक एकदम कम रही थी, लेकिन अब देश में रुई की आवक एक लाख गांठ से ऊपर रहने का अनुमान लगाया जा रहा है। मई महीने में रुई की आवक दैनिक एक लाख गांठ से अधिक हुई, जो कि कॉटन मार्केट के लिए एक नया रिकॉर्ड बनेगा। और आगामी पंद्रह दिन तक एक लाख गांठ से अधिक आवक रहे तो उसका तो उस उस समय व्यापार कैसा होगा एक बड़ा प्रश्न है, क्योंकि देश के किसानों के पास अभी भी लगभग 80 लाख से 1 करोड़ बेल्स होने की उम्मीद है, जिससे सभी जिन जिनों जिनर्स और मिलर्स के पास रुई का स्टॉक रहने की संभावना है। लेकिन प्रश्न यह है कि पिछले जिस तरह से इस साल रुई का बाजार चला, उसमें कि अधिकतर जिनर्स ने या स्पिनर्स ने या टेक्सटाइल वीवर्स ने बहुत अधिक मात्रा में बड़ा स्टॉक नहीं किया, क्योंकि लगातार भावों के अंदर उतार चढ़ाव और कमजोरी से किसी ने भी बड़ा स्टॉक करने की हिम्मत नहीं रखी। लेकिन कुछ गुट ये कह रहे हैं, कुछ व्यापारी और जिनर्स ये कह रहे हैं कि बहुत ज़बरदस्त माल पड़ा हुआ है और आगे खरीदारी की संभावना कम है, तो इससे हम सहमत नहीं हैं। दोस्तों याद रखोगा, याद याद रखिए, हमने भी मार्च महीने के प्रथम सप्ताह के आसपास हमने आपको कॉटन के अंदर तेजी की बात कही थी कि मार्च महीने में अच्छी तेजी होगी और एक शानदार तेजी गवा कपास ने दिखाई, वो बहत्तर सेंट से बढ़कर चौरासी सेंट तक एक तरफा तेजी दिखाई और ना, ना केवल अंतर्राष्ट्रीय बल्कि भारतीय बाजारों में भी कपास के भाव अच्छे नजर आए। अब आने वाले लगभग 15 से 20 दिन एक निर्णायक मोड़ होगा। जो जिनर्स जिन्होंने माल अभी नहीं खरीदा है या स्पिनर्स या स्पिनिंग यानी कताई मिल के जो मालिक जो अभी माल स्टॉक करना चाहते हैं या फिर वीवर्स यानी टेक्सटाइल मिल के मिल जो माल खरीदना चाहते हैं, तो उनको विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क करें। दोस्तों, कपास के ऊपर जब भी हमने अपडेट दिया है वो लगातार हमेशा लगभग सही साबित हुआ है और आप लोगों का बहुत प्यार और आशीर्वाद हमें मिला है। हम प्रयास करते हैं कि कपास की सारी जानकारियां आपको निःशुल्क शेयर करें, लेकिन विश्लेषण आप और समय-समय पर हम आपको निःशुल्क विश्लेषण भी देते हैं, लेकिन हर बार निःशुल्क विश्लेषण देना संभव नहीं हो पाता है। अतः विशेष जानकारी के लिए आप संपर्क कर लें। All the very best, good luck, happy trading.